हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। जैसा कि आप सभी को पता है कि delhi police constable exam 2023 आपका जल्द ही शुरू होने वाला है और इस एग्जाम की आखिरी दिनों में सबसे अच्छी तैयारी आपको इस चैनल पर करवाई जाएगी। उसी के लिए हम आज सामान्य ज्ञान का पहला प्रैक्टिस सेट शुरू कर रहे हैं। इस प्रैक्टिस सेट में जो क्वेश्चन का लेवल है वो बिल्कुल एग्जाम वाला लेवल है और जो आपके लेटेस्ट एग्जाम हुए हैं एसएससी के, जितने भी एग्जाम हुए हैं एसएससी के हाल ही में, उनमें जो टाइप के क्वेश्चन पूछे गए थे उसी टाइप के क्वेश्चन मैंने इंक्लूड किए हैं इस सारे video में। और पेपर से पहले आपको ये सारे क्वेश्चन याद करके जाना है क्योंकि एग्जाम में आपको ये क्वेश्चन ही देखने को मिलने वाला है। तो सिलेक्शन के लिए आपको एक तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए क्योंकि यहाँ पर रोजाना आपको प्रैक्टिस सेट का video मिलने वाला है। और video को आगे कंटिन्यू करने से पहले एक बार सभी के सभी video को लाइक कर देंगे और शेयर कर देंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन।
क्वेश्चंस आपके स्क्रीन पे आ गए हैं। उससे पहले जिन्होंने भी अभी तक इस video को लाइक नहीं किया है तो लाइक के साथ शुरुआत कीजिए इस video की। लाइक करने के साथ शेयर भी करना अपने सभी दोस्तों तक इस video को पहुंचाने के लिए। फर्स्ट क्वेश्चन आज का, भीमराव अंबेडकर का जन्मदिन किस दिन मनाया जाता है? Bhimrao Ambedkar birthday is celebrated on which day? Right answer आप सभी को भी साथ साथ में हर क्वेश्चन का बताना है कमेंट करके। सभी के कमेंट लास्ट में पढ़ता हूं तो सभी आंसर कमेंट करते रहिए। इसका राइट आंसर होगा 14 अप्रैल। जी हाँ, भीम भीमराव अंबेडकर जी का जो जन्मदिन है वो 14 अप्रैल को मनाते हैं। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। उसी के साथ में आपको 2 अक्टूबर याद रखना है। 2 अक्टूबर को महात्मा गांधी की जयंती मनाई जाती है। इसके साथ में लाल बहादुर शास्त्री जी की भी जयंती 2 अक्टूबर को मनाई जाती है। 22 दिसंबर को जो है ना हम राष्ट्रीय गणित दिवस मनाते हैं रामानुजन दिवस के रूप में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद में सार्वजनिक पदों पर अवसर की समानता से संबंधित प्रावधान किए गए हैं? Very important question. In which article provisions related to equality of opportunity on public post have been made? तो इसका आंसर बताइए क्या होगा। अगर आप आंसर कर रहे हैं आर्टिकल 16 तो आपका आंसर बिल्कुल सही है। अनुच्छेद 16 में सार्वजनिक पदों पर अवसर की समानता से संबंधित प्रावधान किए गए हैं। ऑप्शन बी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? अफ्रीका मत करिएगा, गलत हो जाएगा आपका answer. Which is the largest continent of the world? सबसे बड़ा महाद्वीप है हमारा एशिया महाद्वीप। ऑप्शन डी राइट आंसर है। जिन्होंने भी कमेंट किया है डी, उनका आंसर बिल्कुल सही होगा। अब यहाँ पे सबसे बड़ा पूछ लिया है तो सबसे छोटा भी पूछ सकता है। सबसे छोटा है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप, ये भी याद रखिएगा। और साथ में ऑस्ट्रेलिया इसी के साथ अकॉर्डिंग टू एरिया ये नंबर 6 पे है पूरे वर्ल्ड में देश के मामले में एरिया के हिसाब से। अगला क्वेश्चन, रेड क्लिफ रेखा का निर्धारण कब हुआ था? When was the Radcliffe line determined? अब रेड क्लिफ जो रेखा है ना, ये भारत और पाकिस्तान के बीच में है और इसे निर्धारण किया गया था 1947 को। ऑप्शन डी जिन्होंने भी आंसर किया है उनका आंसर बिल्कुल सही है। 1914 में जो है मैकमोहन रेखा का निर्धारण हुआ था जो कि इंडिया और चाइना के बीच में स्थित है।
अगला क्वेश्चन, किस नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है? Which river is called the sorrow of Bengal? Bengal का जो शोक है ना, ये दामोदर नदी को कहा जाता है। जिन्होंने भी आंसर किया है ऑप्शन बी, उन सभी का आंसर बिल्कुल सही है। कोसी नदी को बिहार का शोक कहते हैं और ब्राह्मणी नदी को ओडिशा का शोक कहते हैं, ये भी याद रखिए इसके साथ में। अगला क्वेश्चन, भारत की सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है? Which is the longest tributary river of India? The longest tributary river of India is Yamuna river. Yamuna नदी को भारत की सबसे लंबी सहायक नदी का दर्जा दिया गया है। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन, हरियाणा की राजधानी क्या है? What is the capital of Haryana? अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, जो हमारा, अ, चंडीगढ़ है ना, चंडीगढ़ ये हरियाणा और पंजाब दोनों की राजधानी है संयुक्त रूप से। अब चंडीगढ़ इसके साथ में केंद्र शासित प्रदेश भी है भारत का, ये भी याद रखिएगा। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, अभ्रक उत्पादन करने वाला भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? Which is the largest mica producing state in India? सबसे बड़ा जो उत्पादक करने वाला अभ्रक का राज्य है वो है आंध्र प्रदेश। जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन सी किया है उनका आंसर बिल्कुल राइट है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाते हैं? When is world computer literacy day celebrated? Very very important question, क्या होगा इसका आंसर बताइए। अगर आप आंसर 2 दिसंबर दे रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल सही है। 2 दिसंबर को world computer literacy day celebrate करते हैं। 2 अक्टूबर को विश्व अहिंसा दिवस मनाया जाता है गांधी जी की जयंती के रूप में। अगला क्वेश्चन है, किसे देश रत्न के नाम से भी जाना जाता है? Who is also known as Desh Ratna? Desh Ratna के नाम से भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को जाना जाता है। जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन सी किया है उनका आंसर बिल्कुल सही होगा। बात कर लें सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की, तो इन्हें भारत का बिस्मार्क कहते हैं और भारत का लौह पुरुष कहते हैं। ठीक है, भीमराव अंबेडकर जी को भारत के संविधान का निर्माता कहा जाता है। वहीं बात कर लें सच्चिदानंद सिन्हा जी, तो इनको जो है ना, जो संविधान सभा का जो पहला अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था वो सच्चिदानंद सिन्हा जी को चुना गया था। उसके 2 दिन के बाद राजेंद्र प्रसाद जी को स्थायी अध्यक्ष चुन लिया गया था। ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, शालीमार बाग मुगल गार्डन ये कहाँ पर है? Where is Shalimar Bagh Mughal garden situated? तो ये आपका सिचुएटेड है दोस्तों श्रीनगर में। श्रीनगर जम्मू कश्मीर में आपको पता होगा। ऑप्शन सी जिन्होंने भी आंसर किया है उनका आंसर बिल्कुल राइट होगा। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, खिलाड़ी युजवेंद्र चहल का संबंध किस खेल से है? With which sport is the player Yuzvendra Chahal associated? तो इनका संबंध है क्रिकेट के खेल से। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। ये भारत टीम में लेग स्पिनर की भूमिका निभाते हैं। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन, बिहार राज्य में कौन सा राज्य बनाया गया था? Which state was covered out of Bihar state? अब ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है क्योंकि बिहार राज्य से जो अलग होकर दो नए स्टेट, दो अलग स्टेट बने थे, जिसमें एक था आपका उड़ीसा जो कि ऑप्शन में नहीं दिया गया है, तो दूसरा ऑप्शन में दिया है झारखंड, तो ये आपका आंसर हो जाएगा झारखंड। झारखंड उड़ीसा ये दोनों अलग होकर बने हैं बिहार से, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अमरनाथ गुफा कहाँ पर है? Where is the Amarnath cave situated? तो ये आपकी जो गुफाएं हैं अमरनाथ की, ये हमें देखने को मिलती है जम्मू एंड कश्मीर में। जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन सी किया है उन सभी का आंसर बिल्कुल राइट होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। उससे पहले अभी तक जिन्होंने भी इस video को लाइक नहीं किया है तो video अगर अच्छा लग रहा है तो video को सभी के सभी एक साथ लाइक कर दें, शेयर कर दें सभी के सभी एक साथ इस video को। और जिन्होंने भी अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सभी एक साथ सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए रोजाना ऐसा video देखने के लिए सबसे पहले। अगला क्वेश्चन, लोकसभा का प्रथम सत्र कब हुआ था? When was the first session of the Lok Sabha held? तो ये आपका हुआ था 1952 में। जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन डी किया है उनका आंसर बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन, तापमान का एसआई मात्रक क्या होता है? What is the SI unit of temperature? Temperature का जो एसआई यूनिट होता है वो केल्विन होता है। जिनका भी आंसर ऑप्शन सी आ रहा है कमेंट में उनका आंसर सही है। सभी के सभी कमेंट करते रहिए आंसर, सभी के कमेंट लास्ट में पढ़ता हूँ। अगला क्वेश्चन, बाल दिवस किसके जन्म दिवस जन्मदिन पर मनाया जाता है? On whose birthday is children's day celebrated? सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि चिल्ड्रंस डे बाल दिवस हम मनाते कब है, तो ये हम 14 नवंबर को मनाते हैं। और ये जो है ना हम जन्मदिन जो है मनाते हैं जवाहरलाल नेहरू के रूप में। तो यहाँ पे ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। बाल दिवस जवाहरलाल नेहरू जन्मदिन के जन्मदिन पर मनाया जाता है, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मिट्टी के घड़े में किस क्रिया के कारण जल ठंडा रहता है? Due to which process water remains cool in an earthen pot? तो यहाँ पे जो, जो क्रिया होती है उसे हम बोलते हैं वाष्पीकरण की क्रिया। वाष्पीकरण की जो क्रिया है उसके कारण जल ठंडा रहता है मिट्टी के घड़े में। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, सूर्योदय और सूर्यास्त के समय आसमान में लाल रंग क्यों दिखाई देता है? Why is red colour visible in the sky at the time of sunrise and sunset? तो इस समय सूर्योदय और सूर्यास्त के समय आसमान का जो रंग है वो लाल होता है प्रकीर्णन के कारण, स्कैटरिंग के कारण। ऑप्शन सी जिन्होंने भी आंसर किया है उनका आंसर बिल्कुल राइट होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, मोनाजाइट बालू में कौन सा खनिज पाया जाता है? Which mineral is found in monazite sand? Monazite बालू में जो थोरियम खनिज है ये पाया जाता है। जिनका भी आंसर ऑप्शन डी आया है उनका आंसर बिल्कुल सही है।
अगला क्वेश्चन, टीन का संकेत क्या है? What is the sign of tin? बताइए क्या होगा इसका आंसर। अगर आप आंसर कर रहे हैं ऑप्शन ए एस एन के साथ तो आपका आंसर सही है। टीन का संकेत होता है एस एन। बात कर लें दोस्तों पी बी, तो पी बी है ये लेड या सीसा का साइन। ए एल जो है ये एल्यूमिनियम का साइन है। आपके लिए कमेंट में आपको एक आंसर करना है कि टी एन जो होता है ये किसका साइन है, किसका संकेत है, जिनको भी पता है कमेंट करके बताइए। अगला क्वेश्चन, जर्मन सिल्वर में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व नहीं पाया जाता है? Which one of the following elements is not found in German silver? क्या होगा आंसर? सिल्वर हो जाएगा, क्योंकि जो जर्मन सिल्वर है ये कॉपर निकेल जिंक से मिलकर बनता है, इसमें सिल्वर का यूज नहीं होता, तो ऑप्शन सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, प्रकाश संश्लेषण का अंतिम उत्पाद क्या होता है? What is the end product of photosynthesis? जो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है उसमें अंतिम उत्पाद जो बनता है वो ऑक्सीजन बनता है। जिनका भी आंसर ऑप्शन ए आ रहा है उनका आंसर बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, गन्ने से क्या प्राप्त होता है? What is obtained from sugar cane? Sugar cane से हमें प्राप्त होता है शुगर, चीनी। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा, इससे आसान क्वेश्चन नहीं हो सकता। अगला क्वेश्चन है, किस तत्व की प्राप्ति समुद्री शैवालों के द्वारा होती है? Which element is obtained by sea algae? तो यहाँ पे देखिए जो तत्व की प्राप्ति हमें समुद्री शैवालों से होती है वो होती है आयोडीन की। तो जिनका भी आंसर ऑप्शन डी आया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, टिक्का रोग किस फसल से संबंधित है? Tikka disease is related to which crop? तो ये संबंधित है मूंगफली की फसल से। जिनका भी आंसर ऑप्शन ए आया है उनका आंसर बिल्कुल राइट है। अगला क्वेश्चन है, पादप रोगों का सबसे उत्तरदायी कारक क्या है? What is the most responsible factor for plant disease? पादप रोगों का सबसे उत्तरदायी जो कारक होता है वो होता है मिल्ड्यू यानी कि फफूंदी। ऑप्शन सी जिनका भी आंसर आ रहा है कमेंट में उनका आंसर बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, प्लेग की बीमारी किस जीवाणु के द्वारा होती है? Plague is caused by which bacteria? जो प्लेग है ना ये पास्चरेला पेस्टिस जो बैक्टीरिया होता है उसके कारण होता है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, थायरोक्सिन क्या है? What is called thyroxine? Thyroxine क्या है? हार्मोन होता है। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। और ये कहाँ से स्रावित होता है? ये थायराइड ग्लैंड, ग्लैंड से स्रावित होने वाला एक हार्मोन है। अगला क्वेश्चन है आज का लास्ट क्वेश्चन, और ये आज का आपका होमवर्क क्वेश्चन भी है। इसका आंसर जिनको भी मालूम है कमेंट करके बताना। कौन सा रोग लोहे की कमी के कारण होता है? Which disease is caused due to iron deficiency? जिनको भी इसका आंसर मालूम है कमेंट करके बताइए।